है तो समय को अपने माइंड में लाना पड़ेगा। तो समय जिसके पास नहीं होगा, शेयर देखो सर, जितना सुस्त आप शेयर बाजार में रहेंगे उतना ज़्यादा आपको अच्छा लगेगा। उतना आज जो मैं कर सकता हूँ वो आप नहीं कर सकते, जो आप कर सकते हो वो मैं नहीं कर सकता, जो कुछ और कर सकते हैं वो हम नहीं। समझा रहा है भैया, जो न्यूज़ आती है ना ये तो काम कर देती है अपना, पर न्यूज़ आने के बाद किसके मन में क्या चीज़ आ रही है वो हमें समझना बहुत ज़रूरी है। धैर्यता I P L खेलने वाले, बैटिंग करने वालों या अलग अलग से जो चीज़ें होती हैं, ताश तूस जो भी चीज़ें होती हैं, जुआ जुआ होता है, वो कभी भी इसके अंदर पनप नहीं पाएगा, क्योंकि वो उसे एक लालच सा पड़ जाता है पैसे को। में आपको अपने ऊपर उतना काम करना है जब तक कि आप अपने लालच की गतिविधियों को समाप्त नहीं कर देते।
जब भी
आपको समय मिले बिल्कुल दिल से देखना, क्योंकि वहाँ ना चार्ट की चीज़ें बताई गई है, ना कैंडल की चीज़ें बताई गई है, ना कुछ अलग अलग चीज़ें बताई गई है। वहाँ पर वो चीज़ें दर्शाई।
गई है।
कभी कभी आपको देखने को मिला होगा कि आप कितनी अलग अलग ढंग से शेयर बाज़ार में वर्क करते हैं और उनमें से कुछ ढंग जो हैं अच्छे होते हैं और कुछ ढंग बेकार हो जाते हैं। नमस्कार, मैं स्वागत करता हूं आपका अपने ही चैनल पर जिसका नाम है sarthak Bazar se। आज बात करेंगे R V N L Patel engineering की, क्योंकि दोनों के अंदर एक बड़ी अच्छी न्यूज़ आई है, तो हम न्यूज़ पर बात करेंगे और बात करेंगे H F C L के बारे में, और बात करेंगे जो शेयर बोनस दे रहा है, यानी कि ऐसी न्यूज़ आई है और उससे वो शेयर अट्ठारह परसेंट तक भाग गया, उसके बारे में बातचीत करेंगे, यानी कि N B C C के बारे में, और बात करेंगे अपनी गतिविधियों के बारे में। सर देखो सर, कभी कभी आपको देखने को मिला होगा कि आप कितनी अलग अलग ढंग से शेयर बाज़ार में वर्क करते हैं और उनमें से कुछ ढंग जो हैं अच्छे होते हैं और कुछ ढंग बेकार हो जाते हैं। एक्चुअल में आपको अपने ऊपर उतना काम करना है जब तक कि आप अपने लालच की गतिविधियों को समाप्त नहीं कर देते हैं। यानी कि जब तक कि आप अपनी गतिविधियां जो हमारे अंदर के लालच की है उसे अगर हमने समाप्त नहीं किया तब तक के आता आता प्रॉफिट भी जाएगा और लॉस बुक करके हम निकलते ही जाएंगे। अधिकतर मैंने एक चीज़ ये बाज़ार में देखी है कि जब तेज़ी की बाज़ार होते हैं तो उस वक्त जो अगर हम अपना प्रॉफिट बुक करें किसी भी शेयरों से, और वो होती है अपनी बुद्धि कि हाँ भैया मैंने अपने अनुसार प्रॉफिट बुक किया। और अगर हम गिरावट को देखकर प्रॉफिट बुक कर रहे हैं वो तो मार्केट हमारे से करवा रही है। ये चीज़ें मैंने आपको बताई है।
और कुछ अलग अलग चीज़ें कल मुझे एक पॉडकास्ट जो मैंने कल देखा, पॉडकास्ट जो कल मैंने देखा उसके अंदर देखने को मिल गई। अब मैं जिसके भी बारे में आपको बता रहा हूँ तो ये कोई मेरा प्रमोशन नहीं है किसी कंपनी के लिए या किसी चैनल के लिए, पर जो चीज़ अच्छी होती है वो हमें समझनी पड़ती है। अच्छा, जो चीज़ मैं आपको अलग अलग ढंग से बताता हूँ, ये सारी चीज़ें मुझे कई और जनों से भी समझने को अच्छा लगता है। तो कल मैंने एक पॉडकास्ट देखा जो AbhishekKar है, अब आप भी जानते होंगे, उनका नाम पहले आया था किसी चीज़ में, आजकल वो पॉडकास्ट भी कर रहे हैं। और उन्होंने RuchirGupta को अपने पॉडकास्ट में बुला बुलाया है ना, तो बुलाया तो उससे कुछ हमें बहुत अच्छी चीज़ देखने को मिली। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा भैया। अच्छा, उनकी एक बात मुझे बहुत अच्छी लगी, वैसे बहुत सारी बात है, अगर आपको सरल शब्दों में शेयर बाज़ार को समझना, भैया मैं तो आपको समझाता ही हूँ, आपको ये पॉडकास्ट ज़रूर देखना चाहिए, एक घंटे का है, जब भी आपको समय मिले बिल्कुल दिल से देखना, क्योंकि वहाँ ना चार्ट की चीज़ें बताई गई है, ना कैंडल की चीज़ें बताई गई है, ना कुछ अलग अलग चीज़ें बताई गई है। वहाँ पर वो चीज़ें दर्शाई गई है जो उन्होंने की है। करीब अगर वो जैसे वो बोलते हैं कि भैया एक लाख से सौ करोड़ उन्होंने पोजिशनल चीज़ों से बना ली, तो क्या ऐसा संभव हो सकता है? तो उन्होंने उसका एग्जाम्पल हमें समझाया, तो वही चीज़ आपको उसके अंदर देखने को मिलेगी। मैं निवेदन आपसे कर सकता हूँ, ये नहीं कह रहा हूँ आपको देखना है, पर अगर आपको अलग ढंग से शेयर बाज़ार को समझना है तो भैया ये चीज़ें देखने वाली बन जाती है, क्योंकि उन्होंने कहा कि जल्दबाजी में शेयर के अंदर पैसा कमाना, और एक चीज़ उन्होंने कहा कि जो I P L करते हो, बैटिंग करते हो, अन्य किसी ऐसी चीज़ों के पीछे हो जो लॉटरी लगाती हो और वो उसमें लगाकर उसी टाइम कुछ पाना चाहते हो, तो वो शेयर बाज़ार में बिल्कुल भी ना आए। वो शेयर बाज़ार में बिल्कुल भी ना आए जो I P L में काम करता। क्यों? क्योंकि I P L जो होता है भैया हाथों हाथ उसकी चीज़ें हो रही हैं, है ना, दो चार घंटे में सब चीज़ें हो रही हैं। पर इन्वेस्टमेंट एक ऐसी चीज़ है जहां पर आप पैसा लगाकर दूर की चीज़ों को देखते हैं, तो वो धैर्यता I P L खेलने वाले, बैटिंग करने वालों या अलग अलग से जो चीज़ें होती हैं, ताश तूस जो भी चीज़ें होती हैं, जुआ जुआ होता है, वो कभी भी इसके अंदर पनप नहीं पाएगा, क्योंकि वो उसे एक लालच सा पड़ जाता है पैसे को देखना और कमाने का, वो चीज़ें पड़ जाती हैं और एक लत सी लग जाती है। तो इसलिए वो व्यक्ति जो इस तरीके से बैटिंग करते हैं वो कभी भी शेयर बाज़ार में वर्क ना करे, उनसे नहीं हो पाएगा। बिल्कुल सही कहा उन्होंने। भैया क्या होता है कि जो हमारे अंदर का लालच है ना, वो ऐसे ऐसे गेमों से उत्पन्न ज़्यादा हो जाता है जहाँ पर कुछ करना नहीं और लगाकर पैसा क्रिकेट खेल रहा है, कुछ कर रहा है, उससे उत्पन्न चीज़ें हो जाती हैं।
तो वो व्यक्ति अगर शेयर बाजार में आ गया, भाई मान लो उसने कोई एक अच्छा सा शेयर ले लिया, कल को वो गिर गया, वो तो एकदम से लॉस बुक करेगा, कल को वो भाग गया एकदम से प्रॉफिट बुक करेगा, वो तो उसी में उलझन में उलझा रहेगा, तो वो कभी भी पनप नहीं पाएगा। उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी के बारे में अब वो हैं वो सारी चीज़ उन्होंने बताई है। भैया आपको देखना पड़ेगा एक बार। अगर आपको सरल शब्दों के साथ कुछ चीज़ों को समझना है तो आपको अपने अंदर संयम की चीज़ें लानी पड़ेगी। आज जो मैं कर सकता हूँ वो आप नहीं कर सकते, जो आप कर सकते हो वो मैं नहीं कर सकता, जो कुछ और कर सकते हैं वो हम नहीं कर सकते। पर उस राह पर चलकर कुछ तो हम कर सकते हैं कि अगर किसी चीज़ पर चलकर राम को कुछ मिला, भाई राम जब वनवास गए थे तो उन्होंने कई कई चीज़ों की चीज़ें की जो आज हमें अच्छी लगती है, आज हमें अच्छा बनाती है। अब हम राम तो नहीं बन सकते, पर उनके कदमों में चलकर हमें कुछ अच्छा मिल सकता है। तो अभी हमें जो कोई अच्छा समझा रहा है हमें वो चीज़ पकड़नी है। हमें जो कुछ समझा रहा है, भैया जो न्यूज़ आती है ना, ये तो काम कर देती है अपना, पर न्यूज़ आने के बाद किसके मन में क्या चीज़ आ रही है वो हमें समझना बहुत ज़रूरी होता है। तो राम तो हम बन नहीं सकते, पर उनके चरित्र पर हम चल सकते हैं। इसी तरीके से आप खुद डिसाइड करो कि आपको राम का चरित्र चाहिए या रावण का चरित्र। और अधिकतर मैं आपको बता दूं, हंड्रेड परसेंट लोग कहेंगे कि राम का चरित्र चाहिए, पर उस चरित्र के अंदर हम चलते नहीं, क्योंकि वहाँ बहुत बड़ा संयम की चीज़ें होती हैं। तो जब हम अपने लालच को कंट्रोल करेंगे सब कुछ मिलेगा। ये देख लो सर, छोटा मोटा मैंने आपको बता दिया, बाकी मैंने अपने अलग तरफ से बताया है, और वहाँ से आपको वो चीज़ें मिल सकती हैं जिसकी आप तलाश कर रहे हो। जब मैं गिनी चुने लोगों की इस तरह की चीज़ें देखता हूँ जो अच्छा समझा सकते हैं, तो उसे हमें पकड़ना चाहिए। अच्छा, मैं फिर बता रहा हूँ, कोई मेरा कोई मेरा टेलीग्राम नहीं है सर ग्रुप, और ना मैं किसी से कुछ उसके अंदर फीस लेता हूँ, ना मेरा कोई व्हाट्सएप ग्रुप है जहाँ पर मैं आपको कोई खरीदने बेचने की चीज़ें बताता हूँ। मेरा यूट्यूब है, इसके अंदर भी अधिकतर मैंने आपको एक ही चीज़ समझाई है, धैर्यता, साइकोलॉजी को मजबूत, किसी के बातों में आना नहीं, किसी के टारगेट में जाना नहीं, और ख़रीदने बेचने की चीज़ों को समझना नहीं, समझना है तो काम। और जिस दिन आप काम समझ गए आगे की दिशा में जाओगे। अभी मैंने आपको कल की वीडियो जिन्होंने नहीं देखी, मैं ये क्यों बोल रहा हूँ, वो कल की वीडियो देख ले, वहाँ पर मैंने इस चीज़ को समझाया है। तो जब तक कि आप सारी चीज़ों को नहीं समझेंगे तब तक के कुछ भी हासिल होने वाला नहीं है। तो यहाँ पर जो हमारी चीज़ें हैं, motivational, news base, psychology base, उस चीज़ पर चलती है। और कभी भी किसी चीज़ के लिए हमने खरीदने बेचने की चीज़ें किसी को नहीं बताई, ये मैं आपको फिर कह देता हूँ। छोटी सी एक और चीज़ समझेंगे N B C C के द्वारा। N B C C India जो एक कंपनी है, कल वैसे मैंने इसके लिए अपने डीप सर्च में डिटेल वीडियो बना दी है, वहाँ भी मैंने एक चीज़ आपको अलग अलग ढंग से समझाई है। एक पल में एक न्यूज़ से जहाँ ये इकतीस अगस्त यानी कि कल को बोनस देने वाली न्यूज़ से शेयर अट्ठारह परसेंट तक भाग सकता है और दो सौ दस रुपये के आपको हाई दिखा सकता है। दूसरे ही पल वो शेयर आपको आज एक सौ छियासी रुपये करीब का मिल रहा है। तो जिस न्यूज़ से शेयर अट्ठारह परसेंट भागा वो तो अभी हुआ ही नहीं, वो तो कल होगा, पर उससे पहले ही आपको चौबीस रुपये तक की गिरावट देखने को मिल गई। भैया ये होती है शेयर मार्केट। जो भी चीज़ आपको दिखती है ज़रूरी नहीं वो अच्छी हो, जो भी चीज़ आपको दिखती है ज़रूरी नहीं कि वो बेकार हो। सिचुएशंस को समझो। न्यूज आती ही शेयर भागा, कुछ लोगों ने अपना प्रॉफिट बुक किया और कुछ लोगों ने उसे फिर से खरीदा, क्योंकि वो चीज़ें तो कल होंगी, बोनस वाली चीज़ें। देखो सर, कोई भी कंपनी अपना बोनस पहले बता देती है, डिविडेंड अपना पहले बता देती है, अपनी हर एक चीज़ पहले बता देती है, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। पर इन्हीं में से कुछ लोग होते हैं इस फ़ायदे का और फ़ायदा उठा लेते हैं और वो आज आपको देखने को मिल गया, शेयर गिर गया ना। तो इसलिए कोई भी न्यूज़ को इतना इमोशनली बिल्कुल भी नहीं लेना है कि वो आपको बिल्कुल अलग ढंग से दिखे। किसी की भी वीडियो को इतने दिल पर नहीं लेना है कि वो आपको बोनस की, डिविडेंड की बातें बता बताकर, I P O की बातें बता बताकर आपका निवेश करा दे। सोचना और समझना आपके ऊपर है, लोग तो बता कर जाएंगे। आज एक सौ छियासी रुपये करीब का शेयर है तो लोगों को अपनी टेंशन हो रही है। कल जब ये अट्ठारह परसेंट भागा तो लोग कह रहे थे हमें मिल नहीं रहा है। चीज़ों को समझो, ऊपर हो गया है, आज नीचे है तो आप लोग कहेंगे कि भैया अब अब हम क्या करें। तो ये चीज़ें चलती रहेंगी बाज़ार में, इसको आपको समझना है। मुख्यतः तौर पर आप देखो N B C C जो कंपनी है बहुत बेस्ट कंपनी है, एक नवरत्न कंपनी है जो तीन खंडों में काम करती है, जो परियोजना यानी प्रोजेक्ट के परामर्श में यानी कि उनको सलाह देने की चीज़ों के साथ लगी पड़ी है, और दूसरा आपको ई पी सी यानी कि इंजीनियरिंग खरीद और निर्माण के कार्यों में लगी पड़ी है, दूसरा रियल इस्टेट की चीज़ों के साथ कंपनी वर्क करती है। तो तीन खंडों में जो कंपनी काम कर रही है, अधिकतर मैंने आपको एक चीज़ बताई कि देश के अंदर नए भवन या उन पुनर्विकास, उसकी अलग अलग चीज़ें या अलग अलग चीज़ें बनना या जो सरकार की योजनाएं हैं घर बनाने की, उन चीज़ों के अनुसार आपको दूर के लक्ष्य कुछ चीज़ों के अंदर देखने चाहिए। यही वो चीज़ होती है जिसे हमें समझना है। खरीदना बेचना तो भैया कोई भी कर लेगा, समझने वाली चीज़ों के साथ आपको आगे बढ़ना है। अभी कल मैंने आपको एक औद्योगिक शहर बनेंगे देश के अंदर, उसके ऊपर एक वीडियो बनाई है, उसे गहराई से समझना वो है क्या चीज़, वो करना क्या हो रहा है यहाँ पर। तो व्यवसायिक और आवासीय जो घर के लिए मैंने कल आपको बताया कि भैया बारह शहर इस तरीके से बनेंगे, तो वो एक इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट है सरकार का, है ना। तो वो आगे होंगे और उनके अंदर जो भी सेक्टर की चीज़ें लगती हैं आपको वो समझना पड़ेगा, तो वो वजूद आपको समझना है। तो तीन खंडों में कंपनी काम करती है, विदेशों में भी कंपनी काम करती है।
है ना, विदेशों के प्रोजेक्ट भी पकड़ती है और अपना इंडिया में भी अच्छी खासी एक कंपनी है। अभी इकतीस कल के दिन इसका जो भी बोनस की चीज़ें आएंगी वो सब आपके सामने होगी। तो न्यूज़ आने से पहले जो शेयर भाग जाते हैं, और वो कब है, वो इकतीस तारीख है। तो यहाँ पर ख़रीदने और बेचने से पहले सोचें कि भैया ज़रूरी नहीं कि किसी पे न्यूज़ अच्छी आ गई तो वो भागता जाएगा, या ज़रूरी नहीं जो न्यूज़ बेकार आ गई तो गिरता जाएगा। सिचुएशन, साइकोलॉजी को आपको जानना है, आप इसके काम के ऊपर अपना फोकस कीजिए सर, उतार चढ़ाव तो चलते जाएंगे, है ना। तो किसी को भी खरीदने बेचने की सलाह बिल्कुल भी नहीं, मैं आपको बता दूं। अच्छा, बी एस एन एल की प्रगति में अधिकतर कई कंपनी आ, काम कर रही, चाहे वो टाटा ग्रुप की कंपनियां हों या आपको फिर H F C L जो एक टेलीकॉम उपकरण निर्माता है, जो ऑप्टिकल फाइबर में भी अच्छा खासा वर्क करता है, जो बी एस एन एल के साथ कई ऑर्डर से मिल चुके हैं। तो मुख्यतः तौर पर H F C L काफ़ी नज़रों में हमारी है, क्योंकि अच्छा भी वर्क कर रहा है और काफ़ी दो हज़ार करीब का ये शेयर था, काफ़ी नीचे ये शेयर है। तो लाजमी किसी भी कंपनी के अंदर जब कुछ सुधार होता है तो वो अपनी बैलेंस शीट के अनुसार या अपनी किसी चीज़ के जुड़ाव के अनुसार देखने को हमें मिलता है। अब ये ऑप्टिकल फाइबर या टेलीकॉम उपकरण से अलावा भी डिफेंस की चीज़ों के, यानी कि रक्षा की चीज़ों के साथ भी इसने अपनी चीज़ों को हमें बताया। तो कंपनी रक्षा की चीज़ों के साथ भी अपने को सुधार कर रही है। तो ये वो क्वालिटियाँ होती हैं जिसको हमें समझना पड़ता है ना। यहाँ हमें प्राइस नहीं समझना है, हमें कंपनी का काम समझना है। अच्छा, अक्टूबर दो हज़ार बाईस में एक परियोजना शुरू हुई थी जो करीब तीन सौ नब्बे करोड़ रुपए करीब की थी। तो H F C L ने बी एस एन एल के लिए ब्रॉडबैंड को अपग्रेड कर दिया है। उसके लिए उसने अच्छा खासा वर्क बी एस एन एल के लिए कर दिया। ये कल न्यूज़ निकल कर आई थी। H F C L ने बी एस एन एल के लिए दुनिया के सबसे बड़े C U P S architecture आधारित बी एन जी परियोजनाओं में से एक को पूरा कर दिया है, जो तीन सौ नब्बे करोड़ रुपए करीब की थी। कहीं ना कहीं एक ऐसी चीज़ लगती है कि बी एस एन एल के लिए H F C L B S N L की जड़ों को मजबूत कर रहा है। ये एक बेस्ट न्यूज़ है, पर ये न्यूज़ इसलिए नहीं होती कि शेयर को भगाना है, ये इसलिए होती कि बी एस एन एल यहाँ पर मजबूत हो रहा है। और बी एस एन एल आपको पता है कि फोर जी के अपने अपग्रेड करने को यहाँ पर लगा पड़ा है। तो एक न्यूज़ और निकल कर भी आई थी, उसे भी थोड़ा सा कवर करो, क्योंकि हमें यहाँ देखना है कि H F C L जो है बी एस एन एल के लिए और भी ऑर्डर लेकर उसके ऊपर काम कर रहा है। यानी कि एक जनवरी दो हज़ार चौबीस को भी बी एस एन एल से H F C L ने एक हज़ार एक सौ सत्ताईस करोड़ रुपए का ऑर्डर जीता था, जो बी एस एन एल के लिए ऑप्टिकल ट्रांसपोर्ट नेटवर्क को लागू करने के लिए था, जो एक हज़ार एक सौ सत्ताईस करोड़ का था। और ये अट्ठारह महीने के अंदर ऑर्डर की अट्ठारह महीने के अंदर इसको ये निष्पादित करेंगे। तो अभी तो वो दिन है बाकी, जहां पर B S N L के लिए फोर जी का विस्तार करना H F C L उसमें लगा है, और फ्यूचर के लिए फाइव जी की तैयारी जो है H F C L जो है B S N L के लिए करेगा, है ना। तो यहाँ से जब भी कोई कंपनी के लिए कोई कंपनी वर्क करती है तो दोनों मजबूती की तरफ हो जाती है, क्योंकि ऑर्डर मिलना और उसको पूरा करना वो समय के अनुसार होता है। ये नहीं कि वो हमें पता लग गया भैया अब ये ऑर्डर मिला कल कोई खरीदूं। तो ये तो मैंने ओल्ड न्यूज़ आपको बताई है। और इसके बाद भी इसने एक सौ इकतालीस करोड़ रुपए का ऑर्डर एक और फरवरी दो हज़ार चौबीस में B S N L से जीता था। तो कहीं ना कहीं हमें लगता नहीं कि B S N L को जुड़ाव करने के लिए H F C L मजबूत है और वो उसके लिए वर्क कर रहा है। और आज तीन सौ नब्बे करोड़ रुपए वाली परियोजना जो दो हज़ार बाईस से थी उसको भी आज इस कल इसने अपग्रेड कर दिया, ब्रॉडबैंड को अपग्रेड कर दिया। तो बेस्ट न्यूज़ है ये H F C L के लिए भी और इसके लिए। लेकिन ये क्या होता है कि सर न्यूज़ तो आएंगी, न्यूज़ को लिखता कौन है, न्यूज़ को समझता कौन है, और न्यूज़ के भांति शेयर की मजबूती को देखता कौन है। तो बात तो मजबूती वाली आपको समझ में आनी चाहिए। अच्छा सर, मैं आपको फिर कह दूं कि यहाँ पर बाज़ार में अधिकतर सब पैसों के लिए वर्क करते हैं और अधिकतर कुछ लोग इधर से पैसा ले उधर से पैसा ले, इसमें उलझते जाते हैं। मेरा मानना है कि जो हमारा पैसा है, जो हमारा अपना है, उसमें से जो बचे उस पर अगर हम वर्क करें तो वो बेस्ट हो जाएगा। पर किसी से अगर हम उधार ले लें, किसी से कुछ ले लें, तो वो वो लाजमी जो है पनपता नहीं, क्योंकि वो मैंने आपको कई बार समझा रखा है, जो उधार का पैसा हमारा कहीं लगा रहता है तो उसको देने के लिए हमें टेंशन हो जाती है। उधर शेयर गिरा तो वहाँ लॉस, दूसरा उसका ब्याज। तो जब हमें पता है कि यहाँ पैसा बनना इतना आसान नहीं है, तो फिर हम क्यों अलग अलग तरीक़ों से कहीं से पैसा लाकर डालकर उसमें सपने देख रहे हैं। कई ऐसे ऐसे शेयर जो क्वालिटी भी नहीं रखते और उसके अंदर कुछ लोग आपको जो गुमराह कर देते हैं, फिर आप उस चीज़ को अपना लेते हो, फिर बाद में जब आपको समझ में आता नहीं यार ये तो शेयर का हमें काम ही नहीं समझ में आया था। तो आपका फोकस किस में होना चाहिए कि भैया वीडियो सबकी देख लो, आपको समझना है कि काम किसका बेस्ट है। यानी कि अगर आप एयरटेल को जानते हो तो उसका आपको काम समझ में आना चाहिए, अगर आपके इसी इंटरनेशनल को जानते हो तो उसका आपको काम समझ में आना चाहिए, अगर आप राम को जानते हो तो उनका चरित्र आपको समझ में आना चाहिए, उनके दिशा निर्देश आपको समझ में आना चाहिए। आप किसी को भी जानते हो तो सबसे पहले उनकी खूबियाँ, उनकी निगेटिव चीज़ों को आपको जानना है। बस वही एक शेयर बाज़ार है, उसके अलावा आपको यहाँ पर कोई कुछ नहीं सिखा सकता। और अगर आपको बहुत कुछ समझना है, सीखना नहीं समझना है, तो ये बस जो लिंक दूंगा ना डिस्क्रिप्शन में देख लेना, प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, ये आपकी परतें खोल देगा कि भैया क्या साधारण तरीकों से अपने को डेवलप किया जा सकता है ना। हम पढ़ते हैं बड़े बड़े चीज़ों के साथ, पर वो जो सपने वो सपने ही रह जाते हैं। तो सबसे पहले खुद को मजबूत कीजिए, खुद को बचाइए पहले, और जब तक नहीं बचाओगे भैया तब तक टेंशन ही रहेगी, है ना। तो करता कोई है भैया, भरता कोई है।
हम तो बचा ही रहे हैं यहाँ पर, लेकिन हमें ही ऐसी चीज़ें हो रही हैं तो अब हम क्या करें। तो चीज़ों को जो जो समझता जाएगा वो आगे की तरफ बढ़ता जाएगा। अच्छा, आपको मैं चीज़ बता दूं कि PATEL ENGINEERING जो एक शेयर है, इंफ्रास्ट्रक्चर का शेयर है, कई चीज़ों के अंदर वो वर्क करता है। जल विद्युत हो या फिर आपका पुल हो या आपके सुरंग हो, परिवहन हो, सिंचाई हो, जल विद्युत की चीज़ें हों, उनके अंदर वो वर्क करता है। जो एक अच्छा खासा शेयर है जिसको विजय केडिया साहब ने जब इसके अंदर अपनी होल्डिंग ली तो उनके नाम से भी इस शेयर को जाने लग गए हैं। जब भी कोई बड़ा निवेशक किसी भी कंपनी के अंदर अपना निवेश करता है तो सबसे पहले वो ना कंपनी के बारीकियों को जान लेता है। आधा काम तो ये बड़े लोग कर देते हैं हमारा कि भैया कुछ काम इन्वेस्ट करा उसको समझ लो पहले कि हाँ भाई वो अच्छा काम है या नहीं है। तो आधा काम तो इन्होंने अपनी एनालाइज करके ही करते हैं ये, है ना। तो कई जनों के लिए PATEL ENGINEERING उनके प्रोजेक्ट के लिए वर्क करता है, जैसे N H P C, S J V N, और ज़्यादातर आपको देखने को मिलेगा इसका जो फोकस है हाइड्रो की तरफ है, है ना, यानी कि जल विद्युत, सिंचाई, जल की तरफ ज़्यादा से ज़्यादा फोकस PATEL ENGINEERING की है। और इस तरीके की जो परियोजना है, प्रोजेक्ट है, इसके ऊपर इसकी आंख है भैया, ये इसने पहले भी बताया था। और ये जो आने वाली कुछ परियोजना, नीलामी कुछ भी है जो अड़तीस हज़ार मेगावाट की जो जल से संबंधित है, ये भी न्यूज़ आपको PATEL ENGINEERING में देखने को मिली थी। तो ये PATEL ENGINEERING हमें एक तरफ से ये दिखा रहा है कि ये जल की तरफ जो है, जैसे एन एच पी सी की दो तीन परियोजना में वर्क कर रहा है, एस जे वी एन के लिए वर्क, तो ये हमें दिखा रहा है कि जल विद्युत जो है एक अच्छा खासा नवकरणीय स्रोत है जिसके लिए PATEL ENGINEERING वर्क कर रहा है। अब इसके साथ एक नाम और जुड़ रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई कि R V N L rail Vikas Nigam जो है अभी तक आपको अलग अलग ढंग से देखने को मिला, पर अब आपको एक चीज़ और, पटेल PATEL ENGINEERING के साथ हाइड्रो और इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट के लिए हाथ मिलाया है, यानी कि जो चयनित इस तरीके की जल विद्युत या हाइड्रो के अंदर या इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर कुछ परियोजना होंगे, प्रोजेक्ट होंगे, तो दोनों आपस में ज्वाइंट वेंचर के साथ उसके अंदर वर्क करेंगे। ये एक R V N L के लिए भी अलग न्यूज हो गई है। और दूसरा PATEL ENGINEERING जिस तरीके से S J V N, N H P C और अब R V N L के साथ इस ज्वाइंट वेंचर के साथ वर्क करेगा तो लाजमी एक बेस्ट है। दूसरा आपको समझना है कि ये क्यों इतना बेस्ट न्यूज है। ये इसलिए है क्योंकि एक तो घरेलू और एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, यानी कि बाहर भी जो भी प्रोजेक्ट इनको इस दो सेक्टर पे होंगे उसके लिए R V N L और PATEL ENGINEERING वर्क करेंगे। अब यहाँ से आपको समझना है, ये न्यूज़ सबको पता है, ये न्यूज़ आपको पता लग चुकी है, H F C L वाले भी आपको पता है, N B C C भी आप वाले आपको पता है। आपको अपनी स्थितियों को देखना है कि जो भी हाथ मिलाए हैं क्या ये आज और कल की परियोजनाओं के लिए, उन उस विधि को समझो। समय को भी सबसे पहले अपने माइंड में लाओ। अगर आपको कुछ पैसा कमाना है तो समय को अपने माइंड में लाना पड़ेगा। तो समय जिसके पास नहीं होगा, शेयर देखो सर, जितना सुस्त आप शेयर बाजार में रहेंगे उतना ज़्यादा आपको अच्छा लगेगा, उतना ज़्यादा पैसा कम। जितना चतुर आप शेयर बाजार में रहेंगे उतना आप लॉस बुक करते जाएंगे। जल्दबाजी में शेयरों को खरीद कर बैठना और फिर जल्दबाजी में लॉस बुक करना, ये कहाँ की समझदारी है, ये मुझे आप बताओ, कहाँ की समझदारी हो गई। कम कमा लो भैया, कम कमा लो, पर शांति से। इसलिए न्यूज को भापने के तरीकों को बदलो। R V N L और पटेल की इस तरीके की जोड़ी बेस्ट है, पर ये अभी के लिए तो नहीं होती भैया। कहीं जो प्रोजेक्ट होंगे उसको चयनित करेंगे, उसमें काम करेंगे, तो ये लंबे प्रोसीजर हो जाते हैं। तो दूर की मनसाओं के साथ अच्छी अच्छी चीज़ों को आपको तलाश करना चाहिए। H F C L जड़ों को मजबूत कर रहा है B S N L की, ये भी एक अच्छी न्यूज़ है। दूसरा, बोनस देने वाली कंपनी का शेयर ही आज आपको गिरते हुए देखने को मिला, जो अपने हाई से आज चौबीस रुपये नीचे है, N B C N B C C India. पर जिन लोगों ने उसके काम को समझा वो इन गिरावटों और उन उछालों से उनका क्या वास्ता, उनका तो मतलब कि कितने खंडों में काम कर रही है, कहाँ कर रही है, क्यों कर रही है, कितनी ऑर्डर, इन चीज़ों से आपको समझ में आना चाहिए। और कल अगर ये N B C C आपको वो चीज़ें बता दे कि भैया इतना बोनस ये वो वो तो भैया कल की न्यूज़ को आपको फिर से भापना पड़ेगा। और फिर से कुछ आपको सरल चीज़ों को समझना है तो हमारा चैनल और दूसरा एक ब्रॉडकास्ट मैं आपको डालूंगा, इसे ज़रूर देख लेना, समझना, और कल आप मुझे कमेंट में बताना कि वो ब्रॉडकास्ट आपको कैसा लगा, या आज ही देखकर बताना रात को कैसा लगा। तो आज जितनी भी चीज़ों के ऊपर मैंने वीडियो बनाई है भैया, सब सरल शब्दों में सब न्यूज आई है, कुछ भी एक्स्ट्रा अपनी तरफ से नहीं है। खरीदने बेचने वाली चीज़ें मैं करता नहीं, काम समझाने में फोकस में रखता हूँ, और जो लोग काम समझेंगे वो आगे की तरफ जाएंगे। सबके अपने अपने हुनर होते हैं, सबकी अपनी अपनी क्वालिटी होती है, सब अपने अपनी क्वालिटी को पहचानें और उसको सच्चे दिल से निभाते जाएं, आपका अच्छा वैसे ही होता जाएगा। लोग बुरा बुरा बनाने के चक्कर में लगे रहते हैं, पर जो सच्चे दिल का इंसान होता है भैया वो कठिनाइयों के बाद भी जीत जाता है। हमारा तो ये असूल है। तो सर सच्ची वीडियो देखिए, अच्छी वीडियो देखिए, समझ समझ कर देखिए, किसी की भी बातों में आपको आना नहीं है, चाहे मैं क्यों ना हूँ। मेरा कोई टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप नहीं है, मैं आपको ये फिर बता दूँ। जितनी भी शेयर के ऊपर मैं वीडियो बनाता हूँ या न्यूज़ बेस या अलग अलग तरीकों से, तो किसी को भी खरीदने बेचने की सलाह नहीं। तो सर चींटी को आटा दीजिए, गाय को रोटी दीजिए और अपने बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा प्यार कीजिए, क्योंकि बच्चे ही आपकी मासूमियत से किस्मत पलटेंगे। तो फिर मिलेंगे आपसे नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए नमस्कार।